नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं MHT CET के एडमिट कार्ड के बारे में। जैसा कि कुछ कोर्सेज के लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है, अब आपको एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है इस वीडियो में आपको बताया जाएगा। इसके साथ ही बाकी कोर्सेज के जो एडमिट कार्ड है वो कब जारी किए जाएंगे यह भी हम वीडियो में आपको आगे बताएंगे, इसलिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है कि आप वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, साथ ही ऐसे वीडियोस देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। अब आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको पूरी जानकारी देते हैं। तो सबसे पहले आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए गूगल क्रोम या फिर अन्य कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है। सर्च आप क्या करेंगे, आप सर्च करेंगे यहाँ पर Education India live dot com. दोस्तों Education India live dot com आप सर्च करेंगे, आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज ओपन होगा जिसमें सबसे ऊपर दिख रही वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। और इस वेबसाइट को ओपन करने के साथ ही आपको यहाँ पर सबसे ऊपर जो लिंक मिल जाएगा MHT CET Admit Card 2022 How to Download MHT CET Admit Card, इस ऑप्शन पर आपको क्या करना है, आपको क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद आपको मिलेंगे यहाँ पर हर एक एडमिट कार्ड के नीचे डायरेक्ट लिंक। इसके साथ ही अगर आप अन्य कोर्सेज के एडमिट कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप उस पर क्लिक करेंगे, अन्यथा आप इनमें से जो लिंक दिए गए इनमें से किसी एक लिंक पर क्लिक करेंगे। तो हम यहाँ पर आपको मेन ऑफिशियल वेबसाइट पर लेकर चलते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट पर कुछ इस प्रकार का यहाँ पर इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि ऊपर ये एक सेक्शन देखने को मिल रहा है, एक टेबल देखने को मिल रही है, to download admit card for CET 2022। तो यहाँ पर 2022 CET के लिए जो एडमिट कार्ड है वो दिए गए हैं। अब आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए क्या करना है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इधर कोर्स का नाम और इधर व्यू एडमिट कार्ड का सेक्शन दिया गया है। जैसा अगर आपको M H B P E D का एडमिट कार्ड देखना है तो आप व्यू एडमिट कार्ड पर क्लिक करेंगे। व्यू एडमिट कार्ड पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपसे आपके application number, date of birth और I am not a robot इस पर आपको टिक कर देना है। और डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ से सेलेक्ट कर रहे होंगे तो यहाँ से आप अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ से सबसे पहले अपने ईयर को सेलेक्ट करेंगे, आप किस ईयर में आपका जो डेट ऑफ बर्थ है। इसके साथ ही यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे कि आपकी डेट ऑफ बर्थ कब है और यहाँ आप एप्लीकेशन नंबर डालते हुए लॉगिन पर क्लिक करेंगे। दोस्तों जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे, लॉगिन पर क्लिक करते ही आपके सामने आपका एडमिट कार्ड कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। प्रिंट करके आप डाउनलोड कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट प्रिंट आउट ले सकते हैं। ये थी पूरी जानकारी MHT CET के एडमिट कार्ड को लेकर। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को आप लाइक करेगा और साथ ही ऐसे वीडियोस देखने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा।
और आगे आने वाले कोर्सेज के जो एडमिट कार्ड है उनका शेड्यूल भी हमारी website Education India live dot com पर मिलेगा, तो वहां अवश्य विजिट करिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी देखने को मिल सके। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।